गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम अपने व्याकरण का एक ऐसा विषय लेंगे जो बार बार हमारे एग्ज़ाम में भी आता है प्लस जब भी हम पाठ पढ़ते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं ऐसी पंक्तियाँ आती हैं जिनका अर्थ हमें समझना पड़ता है। उन्हें कहा जाता है मुहावरे और लोकोक्तियाँ। तो मुहावरे क्या होते हैं, लोकोक्तियाँ क्या होती हैं? अब यहाँ पर सबसे पहले उनके अर्थ समझिए और फिर हम विभिन्न प्रकार के मुहावरे और लोकोक्तियों को समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मुहावरों की। तो मुहावरे क्या होते हैं और किस प्रकार से ये प्रयोग किए जाते हैं? वैसे तो मुहावरा का प्रयोग हम कहते हैं कि अपनी भाषा को बहुत अधिक अच्छा बनाने के लिए हम मुहावरों का प्रयोग करते हैं। अपनी भाषा जो भी हम बोलते हैं, कहते हैं किसी भी व्यक्ति की भाषा बोलने में अच्छी लगती है यदि वह मुहावरों का प्रयोग करे, ठीक है? यदि कोई भी व्यक्ति मुहावरों का प्रयोग करता है तो कहते हैं उसकी भाषा बहुत अच्छी है, ठीक है? तो ऐसे ही यानी कि व्यक्ति की बोलने की भाषा में चार चाँद लगा देने वाली एक पंक्तियाँ जिन्हें हम कह सकते हैं, वह है मुहावरे। तो चलते हैं आज पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मुहावरे तो सामान्य अर्थ में एक विशेष अर्थ देते हैं, ठीक है? मुहावरे जो होते हैं अपना एक विशेष अर्थ रखते हैं। इनका बहुत ही सामान्य सा अर्थ नहीं होता, एक विशेष अर्थ होता है इनका। कहते कुछ है मतलब उसका अर्थ कुछ अलग ही प्रतीत होता है। जैसे कि ऊपर दिए गए पहले वाक्य में एक स्त्री घी के दिए जला रही है, ठीक है? घी के क्या कर रही है? दिए जला रही है। किसी खुशी के अवसर पर घी के दिए जलाए जाते हैं। इस प्रकार खुशियाँ मनाने के लिए घी के दिए जलाना वाक्यांश मुहावरा बन गया, ठीक है? एक व्यक्ति क्या करे घी के दिए। आपने सुना था ना जब भगवान राम अयोध्या वापस आते हैं चौदह साल का वनवास पूरा करके, तो जो अयोध्या वासी थे सारे वो क्या करते हैं? घी के दिए जलाते हैं उनके वापस आने की खुशी में। यानी कि जब भी कोई खुशी का अवसर होता है तो व्यक्ति अपने घरों में घी के दिए जलाते हैं। तो ये देखा आपने, यानी कि खुशी, अगर हम बोले घी के दिए जलाना, इसका क्या अर्थ है? खुशी, बहुत अधिक खुशी होना, ठीक है? यानी कि कोई व्यक्ति बहुत खुश है या कोई खुशी की बात है तब जाके घी के दिए जलाए जा रहे हैं, ठीक है? वाक्यांश मुहावरा बन गया, घी के दिए जलाना। देखो जिसका अर्थ था खुशी के अवसर पर घी के दिए जलाए जाते हैं, इस प्रकार खुशियाँ मनाने के लिए घी के दिए जलाना, तो वाक्यांश मुहावरा बन गया। दूसरे वाक्य में एक व्यक्ति आग में क्या कर रहा है? घी डाल रहा है। आग में घी डालने से आग उसी प्रकार तेज हो जाती है जिस प्रकार क्रोधित व्यक्ति को चिढ़ाने से उसका क्रोध और बढ़ जाता है, ठीक है? क्या कह रहे हैं? दूसरे वाक्य में एक व्यक्ति आग में क्या कर रहा है? घी डाल रहा है, और जब वो घी डाल रहा है आग में तो क्या हो रहा है? आग और ज़्यादा बढ़ जा रही है। यानी कि यदि घी के अंदर आग, घी सॉरी आग के अंदर घी डाला जाए तो आग और ज़्यादा क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। यानी कि आग को बढ़ाने के लिए क्या काम कर रहा है घी? आग को बढ़ा रहा है, ठीक है? तो हमने क्या देखा दूसरे वाक्य में कि एक व्यक्ति आग में घी डाल रहा है हाँ मैंने सही बोला ना, आग में घी डाल रहा है तो आग में घी डाला तो उसकी आग और ज़्यादा बढ़ गई। यानी कि कोई व्यक्ति ऐसे होते हैं जिसे हमने बोला आग में घी डालने से आग उसी प्रकार तेज़ हो जाती है जिस प्रकार क्रोधित व्यक्ति को चिढ़ाने से उसका क्रोध और बढ़ जाता है। एक तो कोई व्यक्ति गुस्सा है और फिर उसको चिढ़ा दो तो क्या होगा, उसका गुस्सा और अधिक बढ़ जाएगा। इस प्रकार क्रोध को और बढ़ाने के लिए आग में घी डालना एक मुहावरा बन गया। समझ में आया? आग में घी डालना यानी कि किसी व्यक्ति को और अधिक क्रोधित, एक तो व्यक्ति वैसे ही क्रोध में है और फिर उसका क्रोध और बढ़ा दो तो उसको बोलेंगे आग में घी डालने वाला काम। ठीक है, मुहावरों के प्रयोग से भाषा सुंदर, सरस और प्रभावशाली बनती है। ठीक है, हर व्यक्ति मुहावरों का प्रयोग नहीं कर सकता, हर व्यक्ति को मुहावरे याद भी नहीं होते हैं और हर व्यक्ति अपनी भाषा में मुहावरों का प्रयोग भी नहीं करता। बहुत ही कम व्यक्ति हैं, इसीलिए तो हर व्यक्ति की भाषा भी प्रभावशाली नहीं होती है। कुछ व्यक्ति इतनी अच्छी भाषा का प्रयोग करते हैं कि उनकी बातें सुनकर उसका प्रभाव पड़ता है दूसरे व्यक्ति पर, यानी कि उसकी भाषा प्रभावशाली है क्योंकि मुहावरेदार भाषा का उसने प्रयोग किया है। यानी कि अगर आपको अपनी भाषा में सुंदरता प्रभावशाली बनानी हो तो आप मुहावरों का प्रयोग कीजिए, यानी कि बहुत बड़ी बात को बहुत कम शब्दों में कह देना मुहावरों के द्वारा। ठीक है, तो चलते हैं नीचे। सबसे पहले आपको परिभाषा दी गई है, तो सभी बच्चे अपनी बुक में मुहावरे और लोकोक्तियों से, आपकी बुक में भी ऑलरेडी अवेलेबल होगी ये, आपकी जब भी आप खोलेंगे अपनी पुस्तक उसमें देखिएगा मुहावरे की परिभाषा आपको मिलेगी। जो वाक्यांश अपने सामान्य अर्थ के स्थान पर एक विशेष अर्थ देते हैं मैं वे मुहावरे कहलाते हैं। ठीक है, जो वाक्यांश यानी कि वाक्य का अंश अपने सामान्य अर्थ के स्थान पर एक विशेष अर्थ देते हैं वे मुहावरे कहलाते हैं। ठीक है, उदाहरण के तौर पर यहाँ कुछ मुहावरे दिए हैं और उनका अर्थ और वाक्य में प्रयोग दिया गया है, तो सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहला है अंग अंग मुस्कराना। अंग अंग मुस्कुराना अर्थात बहुत प्रसन्न होना। अब ये थोड़ा ना किसी व्यक्ति के हाथ हंस रहे हैं, पैर हंस रहा है, ऐसा तो नहीं होगा ना, हाथ पैर तो नहीं हंसेंगे। अंग अंग मुस्कुराने का अर्थ होता है यानी कि बहुत अधिक खुश होना। कई बार हम बहुत खुश होते हैं ना तो लगता है सब कुछ बहुत बहुत मतलब अंदर से इंसान को खुशी फील होने लग जाती है, उसको खुद से इतना ज़्यादा मतलब वो काम कर सकता है, एक्साइटमेंट होती है जब हमें, तो क्या होता है फटाफट फटाफट अपने काम कर लेते हैं, कर लेते हैं ना। क्यों? क्योंकि हमें बहुत खुशी हो रही है। और अगर हम परेशान होंगे तो हम काम कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। हम जब परेशान होते हैं तो हम सोचते हैं चुपचाप बस एक ही जगह बैठे रहें, लेटे रहें, कोई कुछ ना बोले, है ना। तो अगर मुहावरा आया है अंग अंग मुस्कुराना अर्थात बहुत अधिक प्रसन्न होना, यानी कि प्रयोग देखिए, दौड़ में प्रथम आने पर मयंक का अंग अंग मुस्कुरा उठा। तो मैं यहाँ पे आपको कुछ उदाहरण बता रही हूँ, आप इसके अलावा कोई अन्य प्रयोग कर सकते हैं वाक्य का। अंग अंग मुस्कुराना बहुत प्रसन्न होना, दौड़ में प्रथम आने पर मयंक का अंग अंग मुस्कुरा उठा।
ठीक है, आगे देखिए, अंगारे उगलना, क्रोध में कटु वचन बोलना। देखा होगा ना आपने, जब लोग क्या होते हैं, अब लोग क्या, हर व्यक्ति, अगर हम अपनी बात करें तो हमें जब गुस्सा आता है तो हम क्या करते हैं, क्रोध में कटु वचन बोल जाते हैं। लेकिन कटु वचन भी ऐसे बोलें कि उसको सुनने वाला इंसान क्या कर सके, सहन कर सके। ऐसे ना हो जो सहन, सहनीय ना हो, यानी कि सहन करने योग्य ही ना हो, तो ऐसे कटु वचनों का प्रयोग ना करे। तो यहाँ लिखा है अंगारे उगलना, क्रोध में कटु वचन बोलना, व्यक्ति गुस्से में कड़वे वचन बोलता है। क्या लिखा है प्रयोग देखिए, रतन ने पड़ोसी का शीशा क्या तोड़ा, वह अंगारे उगलने लगा। अब भाई देखो, किसी का शीशा तोड़ोगे तो आपको कोई प्रसाद तो नहीं देगा, परंतु कुछ व्यक्ति की, हर व्यक्ति का अपना अपना स्वभाव होता है। कोई व्यक्ति किसी गुस्से को बहुत ही प्यार से टैकल कर लेता है और कोई व्यक्ति गुस्से के अंदर आपा खो देता है। कई बार जैसे मुझे गुस्सा आता है तो मैं मैक्सिमम चांसेस जब मुझे गुस्सा आता है तो मैं बोल देती हूँ चीज़ों को। तो आप लोग अपने अपने गुस्से को थोड़ा सा लेकिन कंट्रोल करें, क्योंकि अगर कभी भी गुस्सा आए, नियंत्रण आए तो उल्टी गिनतियाँ शुरू कर दे, दस से लेके एक तक। ऐसी बार बार कोशिश करते होगे ना तो आप फोर टू फाइव टाइम आप करोगे भी ना, या फिर आप टेन से वन पे पहुँचोगे तो धीरे धीरे आपका गुस्सा अपने आप शांत होना शुरू हो जाएगा। और फिर आप देखेंगे कि आपका गुस्सा गायब हो गया और आप शांत दिमाग से सोच पाएंगे। ठीक है, जब हम शांत दिमाग से सोचते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमारी ऑटोमेटिकली नॉर्मल हो जाती हैं। ठीक है, चलते हैं। अभी था हमारा दूसरा अंगारे उगलना, यानी कि क्रोध में कटु वचन बोलना। अभी तो ना कोई व्यक्ति अंगारे निकाल देगा मुंह से, नहीं, अंगारे निकालने का मतलब ये नहीं है कटु वचन कहना क्रोध में। और कटु वचन कब बोलेगा, जब गुस्सा होगा, प्यार से तो कोई कड़वे वचन नहीं बोलेगा, है ना। चलते हैं आगे। अंधे की लाठी एकमात्र सहारा, यानी कि मीतू अपनी माँ के लिए अंधे की लाठी है। एकमात्र सहारा अंधे की लाठी, क्या अर्थ है? देखो खुद सोचिए, अंधे के पास उसकी एक लाठी होती है और वही उसका एक सहारा भी होता है। तो इसलिए लिखा है यहाँ पे मीतू ही अपनी माँ का एकमात्र सहारा है, या मीतू ही अपने पिता का एकमात्र सहारा है। ठीक है, अंधे की लाठी हम कहेंगे, एकमात्र सहारा ना कह के अंधे की लाठी। बेटा मुहावरा जो आया होगा उसी का आप प्रयोग करेंगे वाक्य के अंदर, ना कि उसके अर्थ का। ठीक है, चलते हैं आगे। अपना उल्लू सीधा करना अर्थात अपना स्वार्थ पूरा करना। आजकल अनेक लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए मित्रता का दिखावा करते हैं। क्या ये बात सही है? हम्म, बहुत हद तक सही है। कुछ लोग केवल मित्र ही इसलिए बनाते हैं कि बस अपना उल्लू सीधा कर लें, यानी कि अपना स्वार्थ पूरा करना। कुछ व्यक्ति, एक गरीब व्यक्ति है और एक अमीर व्यक्ति है। गरीब व्यक्ति जो है, अगर चाहे वो बेचारा पूरी तरीके से कोशिश यही कर रहा हो कि वो उसका अच्छा दोस्त है, लेकिन लोगों के दिमाग में क्या आएगा, ये तो अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए उसने उससे मित्रता की है। और कई बार क्या होता है, कुछ लोग बहुत ही धूर्त व्यक्ति होते हैं जो केवल अपना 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 ही फ़ायदा देखते हैं, ठीक है? तो अपना स्वार्थ पूरा करना। आजकल अनेक लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए मित्रता का दिखावा करते हैं। चलिए अब अगले पे, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनाना, यानी कि अपनी प्रशंसा स्वयं करना। बहुत बार व्यक्ति खुद की प्रशंसा करते हैं, पता है ना? वैसे मौका दीजिए कि कोई और आपकी प्रशंसा करे, ठीक है बच्चों? आप सभी बच्चे ऐसा मौका दीजिए अपने अध्यापकों को, अपने माता पिता को, अपने मित्रों को और अपने जो भी आसपास के आपके मित्रगण हैं उनको मौका दीजिए कि वो आपकी प्रशंसा करें, ना कि आपको स्वयं अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनाना पड़े। अगर आपको अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनाना पड़ रहा है, इसका मतलब ये है कि अभी आपकी प्रशंसा के लिए स्थान नहीं बना है। या कई बार ऐसा भी होता है, आज के समय में एक, एक चीज़ और है, व्यक्ति को पता है कि वो बहुत आगे बढ़ रहा है और इसीलिए सबसे ज़्यादा उसकी बुराई होनी भी शुरू हो जाती है, क्योंकि वह आगे बढ़ने लगा है। क्योंकि बुराई भी तो उसी की करेंगे ना जो बढ़ रहा होगा, जो कुछ कर ही नहीं रहा उसके लिए क्या बोलेगा कोई, है ना? तो ये था अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनाना, अपनी प्रशंसा स्वयं करना। राजीव अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनता रहता है, ठीक है, ठीक है, एक राजीव, चलिए ये तो सिर्फ एक राजीव थे, यहाँ पे बहुत सारे व्यक्ति हैं जो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनाते हैं। तो ये ना करके दूसरों को मौका दें कि वो आपकी प्रशंसा करें, ठीक है। चलते हैं अब अगले मुहावरे पर। अभी देखिए यहाँ पे अगला आपको दिखाई दे रहा है आग बबूला होना, बहुत क्रोधित होना। कौन हो जाता है आग बबूला? कौन ऐसा व्यक्ति है आपके घर के अंदर जो आग बबूला हो जाता है? पापा को देखा है, पापा गुस्से में बहुत बार आग बबूला हो जाते हैं। मेरे पापा भी हो जाते थे जब बहुत ज़्यादा गुस्सा होते थे वो। जब मैं छोटी थी तो पापा का गुस्सा इतना ज़्यादा होता था कि हम डर के कारण ना तो कभी खेल पाते थे। जब वो पापा आते थे हम बाहर नहीं निकल सकते थे घर से। तो कुछ कुछ लोग होते हैं जिनका गुस्सा इतना ज़्यादा होता है, कहते हैं आग बबूला हो जाना, ठीक है। तो वैसे इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए, आग बबूला नहीं होना चाहिए, बहुत अधिक क्रोधित व्यक्ति को नहीं होना चाहिए, ठीक है। प्रयोग, प्रकाश के प्रकाश, प्रकाश मतलब यहाँ पे लाइट वाला प्रकाश नहीं है, किसी व्यक्ति का नाम है। प्रकाश के परीक्षा में अनुत्तीर्ण यानी कि फेल, प्रकाश के परीक्षा में अनुत्तीर्ण हो जाने पर पिताजी आग बबूला हो उठे। देखिए यहाँ भी पिताजी हो गई आग बबूला कई बार, लेकिन ऐसा नहीं होता, बहुतों की मम्मियाँ भी आग बबूला हो जाती हैं, है ना। तो अनुत्तीर्ण होने का कारण जरूर पता करना चाहिए, लेकिन ये मुहावरे का प्रयोग करना है आपको। तो यहाँ पे है प्रकाश के परीक्षा में अनुत्तीर्ण हो जाने पर पिताजी आग बबूला हो उठे, लेकिन इसकी ज़रूरी नहीं, आप यही लिखेंगे, आपको जो आता है आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। आसमान सिर पर उठाना, बहुत अधिक शोर मचाना। आसमान सिर पर उठाना, बहुत अधिक शोर करना। प्रयोग, अध्यापक की कक्षा में न आने पर बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया। अब देखो, बहुत अधिक शोर करना। अध्यापक कक्षा में नहीं आए, अध्यापक के कक्षा में ना आने पर बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया। अब जब आप खुद सोचो, जब पाँच मिनट के लिए क्लास में टीचर नहीं होती, आप लोग क्या करते हो? आप लोग क्या करते हो? शोर करने लग जाते हो, है ना? इतनी आवाज़ें होती, इतनी आवाज़ें होती कि टीचर जब तक क्लास के अंदर एंट्री करता है सोचता है, पता नहीं मैं कौन सी क्लास में आ गया हूँ भाई। हम्म? तो ऐसे ही करते हैं मतलब आसमान सिर पे उठा लेना, इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरा आसमान अपने सिर पे उठा के बैठे हो, ऐसा नहीं होना है। इसका अर्थ है आसमान सिर पर उठाना अर्थात बहुत अधिक शोर करना। कोई बच्चा ये ना सोचे कि आसमान सिर पे उठाने का मतलब क्या आसमान सिर पे उठा लें, नहीं, इतनी पावर नहीं है आपके पास, ठीक है? आपके पास पावर है सिर्फ शोर करने की, बहुत अधिक शोर करना। प्रयोग, अध्यापक के कक्षा में ना आने पर बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया, ठीक है। चलते हैं आगे। आँख दिखाना, गुस्सा करना। आँख दिखाना अर्थात गुस्सा करना। आपने देखा होगा जब छोटे छोटे थे आप, इवन अभी भी आपके साथ होता होगा, पापा स्पेशली मम्मी भी करती हैं, कोई भी बात होती है तो कई बार आँखें दिखा के समझा देती हैं आपको कि मैं आँखें दिखा रही हूँ या दिखा रहा हूँ, देख लो मेरी आँखों को, गलती से भी दोबारा ये बात बोल मत देना, ठीक है। आँखें दिखाना यानी कि कई बार बातें इशारों के माध्यम से भी कह दी जाती है, ठीक है बच्चे। तो गुस्सा करना यानी कि मतलब आँखें दिखाना अर्थात क्या मतलब हुआ, गुस्सा करना। ऑटो वाले ने जब सिपाही से किराया मांगा तो वह आँखें दिखाने लगा। क्या करने लगा? आँखें दिखाने लगा। <laughs> चलते हैं आगे। आँखें खुलना, सच्चाई का बोध होना। आँखें खुलना, सच्चाई का बोध होना। मैं अब तुम्हें और मैं अब तुम्हें और रुपए उधार नहीं दे सकता, मेरी आँखें खुल गई हैं। क्या कह रहा है? मैं अब तुम्हें और रुपए उधार नहीं दे सकता, मेरी आँखें खुल गई हैं। आँखें खुलना सच्चाई का बोध होना, यानी कि सच्चाई सामने आ जाना, ठीक है, सच्चाई का बोध होना। मैं तुम्हें अब और रुपए उधार नहीं दे सकता, मेरी आँखें खुल गई है। कुछ व्यक्ति होते हैं ना, पैसे ले लेते हैं और वापस करने का नाम ही नहीं होता, करते हैं ना कुछ, आपने देखे होंगे आपके आसपास भी कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बोल देते हैं पर करना उनको नहीं होता, वो करते ही नहीं है। पैसे दे दो और फिर वो भूल जाएँगे कि आपने पैसे दिए थे, यानी कि वो एहसान एहसान फरामोश होते हैं। कभी आपने उनकी अगर मदद भी कर दी और आप बोल दो कि मैंने उस समय किया तो था आपके लिए, तो भैया मेरे लिए भी कर दो कुछ ऐसा, तो अगर आप बोलोगे ना तो देखना उनके क्या आपको शब्द सुनने को मिलेंगे। ऐसे व्यक्ति एहसान फरामोश होते हैं, इसलिए इन व्यक्तियों से थोड़ा सा दूर रहे और इसलिए इसके लिए मुहावरा बनाए आँखें खुलना, सच्चाई का बोध होना। सच्चाई फाइनली चलो सामने आ गई, सच्चाई का बोध होना, आँखें खुलना, सच्चाई का बोध होना।
मैं अब तुम्हें और रुपए उधार नहीं दे सकता, मेरी आँखें खुल गई हैं। आँखों का तारा बहुत अधिक प्यारा। प्रयोग, नितिन अपनी माँ की आँखों का तारा है। ठीक है, आँखों का तारा बहुत अधिक प्यारा। नितिन अपनी माँ की आँखों का तारा है। ईद का चाँद होना बहुत दिनों बाद दिखाई देना। ठीक है, आँखों का तारा बहुत अधिक प्यारा, नितिन अपनी माँ की आँखों का तारा है। ईद का चाँद होना बहुत दिनों बाद दिखाई देना। रवि कहाँ गए हुए थे तुम? जैसे इसने बोला, रवि कहाँ गए हुए थे तुम, तो बिल्कुल ईद का चाँद हो गए हो। अब ईद का चाँद मतलब ये थोड़ा ना कि वो व्यक्ति चाँद हो गया, वो मतलब टेढ़ा सा आधा हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। ईद का चाँद का अर्थ हो गया कि वह व्यक्ति बहुत दिनों बाद दिखाई दिया है। ठीक है, ईद का चाँद होना। उल्लू बनाना, कुछ व्यक्ति इसका मुहावरे का बहुत अधिक प्रयोग करते हैं, उल्लू बनाना। मुझे तो इसका मतलब बहुत ही मतलब इरिटेटिंग सा लगता है। क्या मूर्ख मूर्ख बनाना एक तो अच्छा भी लगता है शब्द, उल्लू बनाना क्या होता है? उल्लू बनाना ये मुहावरा है, मूर्ख बनाना, और हर व्यक्ति जानता भी होगा। उल्लू बोलते ही समझ में आ जाता है ये तो मूर्ख बना दिया इसने। उल्लू बनाना, मूर्ख बनाना, पढ़े लिखे आदमी को उल्लू बनाना आसान नहीं है, ये बात सच में सही है। <laughs> चलते हैं आगे। एड़ी चोटी का जोर लगाना, एड़ी चोटी का जोर लगाना अर्थात बहुत परिश्रम करना। एड़ी चोटी का जोर लगा दो अपने एग्जाम के लिए, एड़ी चोटी का जोर लगा देना चाहिए अपने आने वाले भविष्य के लिए। ठीक है, परीक्षा में प्रथम आने पर आने के लिए हर्ष ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। देखा, परीक्षा में प्रथम आने के लिए मतलब उसको पास हो जाने के लिए होता है ना बेटा कि हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। अगर हम बहुत ही कम में सेटिस्फाई हैं तो हमें मेहनत भी नहीं करनी है, लेकिन अगर आप ज़्यादा की सोच के चल रहे हो तो मेहनत भी करनी पड़ेगी। ठीक है ना। तो एड़ी चोटी का जोर लगाना यानी कि बहुत अधिक परिश्रम करना, यानी कि परीक्षा में प्रथम आने के लिए, परीक्षा में जो परीक्षा हो रही है, एग्ज़ाम हो रहे हैं, परीक्षा में प्रथम आने के लिए हर्ष ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। एक और एक ग्यारह होना, संगठन में शक्ति होना, यानी कि प्रयोग मिलजुल कर काम करने से कठिन काम भी सरल हो जाता है, क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। ठीक है, यानी कि एक और एक ग्यारह होना यानी कि संगठन में शक्ति होना। प्रयोग मिलजुल कर काम करने से कठिन काम भी सरल हो जाता है, क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। ठीक है बच्चे, एक और एक ग्यारह होना यानी कि संगठन में शक्ति होना, इसका मतलब ये नहीं एक और एक ग्यारह, एक one plus one two, no, यहाँ पे वन प्लस वन ग्यारह का अर्थ यही होता है। वो आपका जो वन प्लस वन टू वाला जो है ना वो वही है।
ठीक है, लेकिन यहाँ एक और एक का मतलब ग्यारह मुहावरा है, यानी कि मिलजुल कर काम करना, संगठन में शक्ति होना, एक और एक मिलके ग्यारह होते हैं। यानी कि अगर संगठन मिलके काम करेंगे, एक साथ काम करेंगे तो शक्ति भी होगी। मिलजुल कर काम करने से कठिन काम भी सरल हो जाता है, क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। ठीक है, कान पर जू ना रेंगना, ध्यान ना देना। प्रयोग, तुम्हें पढ़ने के लिए कितनी बार कहा है पर तुम्हारे कान पर जू तक नहीं रेंगती। ठीक है, तुम्हें ध्यान न देना, तुम्हें पढ़ने के लिए कितनी बार कहा है पर तुम्हारे कान पर जू तक नहीं रेंगती, अर्थात ध्यान न देना। कान कतरना, बहुत चतुर होना। कान कतरना अर्थात बहुत चतुर होना। प्रयोग, रोहन छोटा है पर नृत्यों में बड़ों के कान, बड़ों के भी कान कतर देता है। कान कतरना था बहुत चतुर होना। प्रयोग, रोहन छोटा है पर नृत्य में बड़ों के भी कान कतर देता है, यानी कि जो कान है उसको कतर देना, नृत्य में डांस में भी बड़ों के कान कतर देता है, इनके बहुत चतुर है। ठीक है, कान खोलकर सुनना, ध्यान से सुनना, यानी कि नहीं कि नहीं इसका अर्थ कोई ऐसा तो नहीं सोचता कि कान को खोल के रखना है सुनने के लिए, नहीं, ध्यान से सुनना। ठीक है, बराबर वाले कमरे में फुसफुसाहट सुनकर मेरे कान खड़े हो गए। <laughs> ऐसा कोई करता है जो बराबर वाले कमरे की आवाज़ सुन के, फुसफुसाहट सुन के कान खड़े हो जाते हैं? ठीक है, चलिए बाहर से कोई हल्की सी भी आवाज़ आए तो कान खड़े होना समझ में आता है, क्योंकि वही कौन आवाज़ें कर रहा है तो कान खड़े हो जाते हैं। ठीक है, इनके सावधान हो जाना। ठीक है, सावधान हो जाना, कान खड़े होना, सावधान हो जाना। काठ का उल्लू, काठ का उल्लू, मूर्ख व्यक्ति, एकदम काठ का उल्लू है वो तो। <laughs> मैंने तुम्हें कितनी बार सर्वनाम समझाया पर तुम काठ के उल्लू ही रहे। ठीक है, क्या कह रहे हैं, मैंने तुम्हें कितनी बार सर्वनाम समझाया पर तुम काठ के उल्लू ही रहे, यानी कि बिल्कुल मूर्ख व्यक्ति है, इसको कितनी बार समझा लो इसे समझ में ही नहीं आएगा। चलिए, कोलू का बैल हमेशा काम में व्यस्त रहना। ठीक है, जिसे कोलू का बैल किसे बोलते हैं, जो हमेशा काम में बिजी रहता है, बोलते हैं बिजी है बिजी है। अरे भाई, कोई भी व्यक्ति इतना व्यस्त नहीं होता अपने जीवन में पूरे दिन भर के अंदर कि वो समय ना निकाले, परंतु व्यक्ति अपने लिए समय निकालता भी है तो इस प्रकार से निकालता है कि वो फिर भी फ्री नहीं होता है, क्योंकि हाथ में फ़ोन होता है और कुछ बच्चों के हाथ में गेम होती है, और छोटे-छोटे बच्चे भी इस शब्द का प्रयोग करते हैं, व्यस्त शब्द का, बिजी हैं। ठीक है, कोल्हू का बैल यानी कि का, हमेशा काम में व्यस्त रहना। आगे देखिए, यहाँ पे उदाहरण भी दे रखा है, प्रिया ज़रा भी आराम नहीं करती, दिन भर कोल्हू का बैल बनी रहती है। ठीक है, आगे है खून पसीना एक करना। खून पसीना एक करना का मतलब नहीं खून और पसीना उठा लिया और उसको एक करने में लगे हुए हैं। खून पसीना एक करने का अर्थ ये नहीं होता, अर्थात बहुत अधिक मेहनत करना। खून पसीना एक करना अर्थात बहुत अधिक मेहनत करना।
बहुत अधिक परिश्रम करना। मोहिनी ने परीक्षा में प्रथम आने के लिए खून पसीना एक कर दिया। ठीक है, मोहिनी ने परीक्षा में प्रथम आने के लिए खून पसीना एक कर दिया। खुशी का ठिकाना न रहना, बहुत अधिक प्रसन्न होना। प्रयोग परीक्षा में प्रथम आने पर काव्या की खुशी का ठिकाना न रहा। खुशी का ठिकाना न रहना, बहुत अधिक प्रसन्न होना। परीक्षा में प्रथम आने पर काव्या की खुशी का ठिकाना न रहा। हाथ पांव फूलना, घबरा जाना। प्रयोग परीक्षा में गणित के कठिन प्रश्नों को देखकर रोहित के हाथ पांव फूल गए। ठीक है, क्या है, दोबारा से पढ़ रही हूँ। मोहिनी ने परीक्षा में नहीं, हाथ पांव फूलना, घबरा जाना। परीक्षा में गणित के कठिन प्रश्नों को देखकर रोहित के हाथ पांव फूल गए। ऐसा होता है जिस विषय से हमें बहुत अधिक डर लगता है और उसके अगर कठिन हमें देखने को मिल जाए प्रश्न, तो क्या होता है, व्यक्ति हमेशा उस व्यक्ति की घबराहट हो जाती है। मैं यहाँ पर अपना एक थोड़ा सा एक उदाहरण दूंगी। जब मैं कक्षा सेवेंथ में थी तो मुझे गणित विषय से उस समय बड़ा फोबिया हो गया था, मतलब आता भी था नहीं भी आता था, कुछ कुछ चीज़ रट लेती थी। तो हुआ क्या था, परीक्षा में एक प्रश्न ऐसा ही आया, वो रट के चली गई मैं। अब प्रश्न तो ना रटे जाते हैं, ये कोई हिंदी या फिर एस एस टी थोड़ी ना है आपकी जो आप रट्टाफिकेशन कर लोगे। मैथ्स है, मैथ्स को तो सॉल्व करना होता है। हम रट के चले गए एग्ज़ाम में, आप रट के गए हैं एग्ज़ाम में तो कुछ ना कुछ तो होगा, डिजिट्स तो चेंज होके आएगी, आंसर सेम नहीं आ रहा। बड़ी दिक्कत हो रही कि क्या करूँ, कैसे सॉल्व करूँ, क्या आंसर आएगा। और करते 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 मैंने कहा चलो आधे नंबर पे तो मार्क्स मिलेंगे, कुछ तो मिलेंगे। लेकिन जैसे ही अगला प्रश्न देखे और बेल बज गई, मुझे समझ में ही नहीं आया, मेरा तो पेपर भी पूरा नहीं हुआ और बेल बज गई है, तो अब कैसे करूँ पेपर को। तो अब वो पेपर जितना हुआ सिर्फ उतना ही हुआ, नंबर तो उसमें अच्छे नहीं आए उस समय पे, लेकिन उससे एक शिक्षा ज़रूर ले ली कि जो गलती अगर मैंने उस समय पर शायद मैं नंबर ले भी आती कुछ थोड़े से, तो मैं कभी आगे नहीं बढ़ पाती। जब मेरे कम नंबर आए और मुझे उसके लिए घर पे बोला गया तो वो बहुत बुरा लगा और वो एक ऐसा हर्ट हुआ मुझे, वो मुझे चीज़ ऐसी चुभी अपने मन में, मैंने ऐसे चुभा ली उस बात को कि मैंने आगे बढ़ने के लिए भी परिश्रम करना शुरू किया और स्पेशली मैथ्स में। और फिर बाद में वह उस विषय में मेरे सबसे अधिक अच्छे नंबर भी मैंने प्राप्त किए। सबसे अधिक अच्छे नहीं कहूँगी, अधिक अच्छे नंबर मैंने प्राप्त किए। ठीक है, जैसे अगर एग्ज़ाम है सिक्सटी का तो मेरे फिफ्टी एट मार्क्स मेरे आए थे, फिफ्टी फाइव मेरे मार्क्स मेरे आए थे। तो बेटा इसीलिए कहा जाता है, अगर जिस भी चीज़ से आपको डर लग रहा हो वह कार्य करना सीखें, करना सीखिए और अपनी मेहनत ज़रूर करनी है, लेकिन लगन के साथ, किसी और व्यक्ति के कारण नहीं। आप केवल अपने लिए परिश्रम कीजिए, किसी और व्यक्ति के कारण नहीं। ठीक है, आगे हैं, हाथ पाँव फूलना, घबरा जाना। परीक्षा में गणित के कठिन प्रश्नों को देखकर रोहित के हाथ पाँव फूल गए। गुड़ गोबर करना, बने बनाए काम को बिगाड़ना। आंधी ने सर्कस देखने का मज़ा गुड़ गोबर कर दिया। <laughs> बने काम को बिगाड़ देना, यानी कि आंधी आ गई तो जो सर्कस देखने का मज़ा था सारा गुड़ गोबर हो गया। गले का हार बहुत अधिक प्यारा, गले का हार बन गया, यानी कि बहुत अधिक प्यारा ये व्यक्ति। अभिषेक अपने माता पिता के गले का हार है। घास खोदना, व्यर्थ समय गंवाना। होता है कुछ व्यक्ति घास ही खोदते रह जाते हैं, अपने यानी कि व्यर्थ में समय गंवाते हैं। क्या तुम सारी उम्र घास ही खोदते रहे जो अब बुढ़ापे में भीख मांगनी पड़ रही है? समझ लो क्या कहना चाह रहा है। क्या सारी उम्र तुम घास ही खोदते रहे जो बुढ़ापे में अब भीख मांगनी पड़ रही है? ठीक है, घी के दिए जलाना, बहुत खुशियाँ मनाना। वनवास समाप्त करके राम के अयोध्या वापस आने पर अयोध्या वासियों ने घी के दिए जलाए। घी के दिए जलाना, बहुत खुशियाँ मनाना, यानी कि वनवास समाप्त करके जब राम अयोध्या वापस आए तो अयोध्या वासियों ने घी के दिए जलाए। घोड़े बेचकर सोना, बेफिक्र हो जाना। परीक्षा समाप्त होने पर प्रियंका घोड़े बेचकर सो रही है। जैसे होते हैं ना आप लोग के जैसे एग्ज़ाम ख़त्म हो गए तो उसके बाद चलो अब बिल्कुल घोड़े बेचकर सोए, ख़त्म हो गया, फिर अभी ख़त्म जिनकी भी हो जाएंगी तो ख़त्म परीक्षाएं हुई, बस घोड़े बेच के सो जाओ, बस अब सोएंगे बिल्कुल, अब अब एक दो दिन बिल्कुल पढ़ाई नहीं छूनी है, है ना, ऐसे होता है ना, बेफिक्र होकर घोड़े बेचकर सो रही है। चप चंपत होना यानी कि भाग जाना, नौकरानी सोने का हार लेकर चंपत हो गई। चार चांद लगाना, शोभा बढ़ाना। रवि ने कक्षा में प्रथम आकर माता पिता के सम्मान में चार चांद लगा दिए। ठीक है, चार चांद लगाना, शोभा बढ़ाना। रवि ने कक्षा में प्रथम आकर माता पिता के सम्मान में चार चांद लगा दिए। चिकना घड़ा होना, कोई प्रभाव ना पड़ना। राजू पर किसी बात का असर नहीं होता, वह तो चिकना घड़ा है। चिकना घड़ा होना, कोई प्रभाव ना पड़ना। राजू पर किसी बात का असर नहीं होता, वह तो चिकना घड़ा है। चैन की बंसी बजाना, चैन की बंसी बजाना, बेफिक्र हो जाना। परीक्षा समाप्त होने के कारण सभी बच्चे चैन की बंसी बजा रहे हैं। ठीक है, बेफिक्र हो जाना। छक्के छुड़ाना, बुरी तरह हराना। क्रिकेट मैच में हमारी टीम ने विरोधी टीम के छक्के छुड़ा दिए। जान पर खेलना, अपनी जान जोखिम में डालना। भारतीय सैनिक जान पर खेल कर भी देश की रक्षा के लिए तैयार रहते हैं। अपनी जान जोखिम में डालना यानी कि जान पर खेलना। जी चुराना, काम में मन ना लगाना। पढ़ाई से कभी भी जी नहीं चुराना चाहिए।
जब भी पढ़ाई करो तो खुश मन से करो और दिल लगा के करो, उसके लिए जी मत चुराओ, ठीक है? चलिए, ये तो थे आपके बहुत सारे और इसमें भी, इससे भी ज़्यादा आपको आपकी बुक्स में भी मिलेंगे बहुत सारे। तो सभी बच्चे अपनी बुक से मुहावरे, लोकोक्तियों को पढ़ो, वीडियोस के थ्रू भी आप इतने आपके अभी थर्टी फाइव ये हो चुके हैं, आप पहले इन पैंतीस मुहावरों को भी अच्छे से आप पढ़िए और सभी बच्चे अपनी अपनी बुक से पंद्रह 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 मुहावरे आपको अपनी फेयर नोटबुक में, ग्रामर की फेयर नोटबुक में आपको करने हैं, ठीक है? पंद्रह मुहावरे आपकी शुरुआती पंद्रह मुहावरे आप अपनी फेयर नोटबुक में ग्रामर में करेंगे, ठीक है बच्चे? धन्यवाद।